मेरे प्यारे छात्रों, सभी को प्यार भरा नमस्ते। आज हम प्रेम स्वरूप श्रीवास्तव जी द्वारा लिखा गया जन्मदिन यह पाठ, इस पाठ का हम अध्ययन करेंगे। जन्मदिन का अर्थ है वर्षगांठ, जिसको हम अंग्रेजी में बर्थडे कहते हैं। जिस दिन हमारा जन्म हुआ है वह दिन जन्मदिन कहलाता है। यहाँ पर कहा हुआ है सुनो, समझो और पढ़ो। सुनना है, समझना है और पढ़ना है। हम आगे जाएंगे। प्रेम स्वरूप श्रीवास्तव जी का एक अल्प परिचय मैं आपको देने जा रहा हूँ मेरे प्यारे छात्रों। उनका जन्म 11 मार्च उन्नीस सौ उनतीस को हुआ। उत्तर प्रदेश राज्य के जौनपुर इस जिले के खरोना इस गांव में प्रेम स्वरूप श्रीवास्तव जी का जन्म हुआ। विविध बाल कहानियाँ, बाल नाटक, लेख, रूपक आदि उनकी बहुत ही सुंदर एवं प्रसिद्ध रचनाएं हैं। उनका परिचय, आप पिछले छह दशकों से साहित्य सृजन में संलग्न हैं। पिछले छह दशकों से उन्होंने साहित्य की सेवा की है, साहित्य में सृजन को लाया है, नवनिर्माण को उन्होंने लाया है और अपने विचार साहित्य के माध्यम से उन्होंने प्रस्तुत किए हैं। प्रस्तुत कहानी में पानी के महत्व को बताकर उसकी बचत की ओर ध्यान आकर्षित किया है। मेरे प्यारे छात्रों, पानी यह जीवन कहलाता है। पानी का महत्व हम कितना भी वर्णन करें हमारे शब्द कम पड़ जाएंगे, लेकिन पानी का महत्व कम नहीं होगा, क्योंकि पानी बहुत ही महत्वपूर्ण होता है हमारे जीवन में। हमारे जीवन से लेके तो हर एक बात के लिए हम पानी को उपयोग में लाते हैं, इसलिए पानी का महत्व यह अद्वितीय है, उसकी कोई जगह नहीं ले सकता। इतना अहमियत भरा ये महत्व पानी का है और पानी के महत्व को उन्होंने इस कहानी के माध्यम से बहुत ही अच्छी तरह से पेश किया है, प्रस्तुत किया है और पानी के महत्व को समझाया है। पानी हमें बहुत ही सूझबूझ के साथ उपयोग में लाना चाहिए और पानी का उपयोग करते समय हमें यह सावधानी बरतनी चाहिए कि जितना पानी हमें ज़रूरी है उतना ही हमें उपयोग में लाना है और अगर हमारे पास में अधिक पानी है तो हमें उस पानी का व्यय जो है वो करना नहीं चाहिए। उसको हमें बहुत ही अच्छी तरह से उपयोग में लाकर पानी का महत्व समझना चाहिए। तो अब हम चलते हैं प्रत्यक्ष इस कहानी की ओर। मैं कौन हूँ? सूचना निर्देश।
सूचना, निर्देश, आदेश, अनुरोध, विनती के वाक्य विराम चिन्ह सहित पढ़ो और समझो। यहाँ पर ऐसा बताया गया है। बगीचे के फूल, बगीचे के फल फूल तोड़ना मना है, जैसे फल सब्जी लेकर घर आओ। चंदा मामा बाल पत्रिका पढ़ो, अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखे। बच्चों ने कहा, कृपया हमें अंतरिक्ष के बारे में बताएँ। तो अब हम इस कहानी का अध्ययन करने वाले हैं। गर्मी पड़ने लगी थी, धीरे धीरे उसके तेवर तीखे हो चले। सूरज आन सूरज आग बरसाने लगा, मगर इन सबसे बेखबर बबलू अपने में ही मस्त था। देखिए, गर्मी के दिनों में गर्मी पड़ रही थी, जाड़े के दिन खत्म हो चुके थे। धीरे धीरे उसके तेवर तीखे हो चले, इस गर्मी के तेवर तीखे हो चले, गर्मी की तीव्रता बढ़ गई। सूरज आग बरसाने लगा। गर्मी के दिनों में सूरज आग बरसाता है, माने सूरज से ज़्यादा गर्मी, सूरज से ज़्यादा उष्णता हमें मिलती है और होता है क्या, तो हमें बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस होती है। मगर इन सबसे बेखबर बबलू, जिसको खबर नहीं थी इन बातों की, बबलू अपने में ही मस्त था, वह अपने ही धुन में था। उसे बाथरूम में घुसे आधा घंटा हो चुका था। देखिए, बाथरूम में घुसकर आधा घंटा हो चुका था। आप भी बाथरूम में जाते हो बच्चों तो जल्दी बाहर नहीं आते, क्योंकि आपको पानी से खेलना या फिर पानी ज़्यादा से ज़्यादा लेकर नहाना ये पसंद होता है। शावर के नीचे उसकी धमा चौकड़ी मची हुई थी। धमा चौकड़ी मचना यानी धूम मचाना, धमा चौकड़ी मचना, इस मुहावरे का अर्थ है धूम मचाना। मची हुई थी किसकी धमा चौकड़ी मची हुई थी? बबलू की। कभी तो वह शावर के साथ नल की टोटी भी खोल देता। देखिए, शावर तो चल रहा था, पानी शावर से आ रहा था, लेकिन वो नल की टोटी भी शुरू कर देता। अंत में माँ को ही चिल्लाना पड़ा। अंत में माँ को ही चिल्लाना पड़ा। माँ चिल्ला उठी, बबलू क्यों इस तरह पानी बर्बाद कर रहे हो? बबलू, इस तरह पानी बर्बाद मत करो, पानी बहुत ज़रूरी है, पानी बहुत महत्वपूर्ण है, ऐसा माँ को कहना था। माँ, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, मैं तो बस नहा रहा हूँ। इस गर्मी में मेरा मन तो करता है कि घंटों नहाता रहूँ। देखिए बबलू ने क्या कहा, जैसे आप कहते हो उसी तरह से कहा। बबलू ने क्या कहा कि माँ मैं तो बस नहा रहा हूँ, मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, और मेरा तो मन कर रहा है कि गर्मी में मैं घंटों नहाता रहूँ। गर्मी में मेरा मन तो करता है कि घंटों नहाता रहूँ, घंटों तक नहाता मैं रहूँ, मेरा नहाना खत्म न होवे। बबलू की इस आदत से उसके माता पिता दोनों परेशान थे। देखिए माता पिता परेशान थे क्योंकि वह पानी ज़्यादा जो है उपयोग में ला रहा था और पानी जितना ज़रूरी उतना उपयोग में लाना उसके माता पिता को अपेक्षित था, अपेक्षा थी उनकी। वह मंजन करते समय देर तक पानी बहाता रहता। स्कूल में भी उसे अपनी इस आदत के कारण डांट खानी पड़ी थी। स्कूल में भी उस पर स्कूल के जो कर्मचारी है या फिर अध्यापक है, उनकी डांट खानी पड़ी थी। वह वह वहाँ के नल की टोटी भी अक्सर खुली छोड़ देता। वह वहाँ के नल की टोटी भी क्या करता, अक्सर खुली छोड़ देता था और पानी बहने देता था। एक पानी की ही बात नहीं थी, बिजली के साथ भी यही होता। देखिए, पानी की बात नहीं थी, बिजली के साथ भी वो यही करता था। वह कमरे में न हो तब भी पंखा खुला रहता तो कभी कूलर बंद करना भूल जाता। कभी कूलर बंद करना भूल जाता था बबलू तो कभी पंखा ऐसे ही चलने देता था। कभी वह पढ़ते पढ़ते सो जाता तब भी बल्ब जलता रहता। पढ़ते पढ़ते सो जाता था और बल्ब भी जलता रहता था। बल्ब को वह बुझा कर नहीं सोता था या बंद करके नहीं सोता था। माँ को ही बुझाना पड़ता, माँ ही बल्ब को बुझा कर सोती थी। पानी हो या बिजली यानी कि ऊर्जा, दोनों का भंडार सीमित है। देखो मेरे प्यारे छात्रों, पानी हो या बिजली हो, इनका जो भंडार है यह सीमित है, इसकी कुछ मर्यादाएँ हैं। यह एक दिन खत्म होने वाला है। तो दुनिया के सभी लोग ऐसा करने लगे तो क्या होगा? दुनिया के सभी लोग अगर पानी को इस तरह से उपयोग में लाकर बहाते रहे, बिजली का अगर वह अनुचित उपयोग करते रहे तो क्या होगा? नहाना वहाना तो दूर, लोग एक घूंट पानी के लिए तरसेंगे। एक एक घूंट के लिए तरसेंगे लोग, पानी नहीं मिलेगा उनको पीने के लिए। देखो ज़रा सोचो, कार्टून बनाओ। यदि पानी की टोटी बोलने लगी, पानी की टोटी अगर बोलने लगी तो क्या बोलेगी? पानी की टोटी अगर बोलने लगी तो बोलेगी कि देखो, आपकी सेवा करने का मुझे बहुत ही सुनहरा अवसर मिला है। जब आप मुझे खोलते हो तब आप मेरे से पानी लेते हो, मुझसे पानी लेते हो, पानी का उपयोग करते हो। तो बच्चों, वो कहेगी कि पानी का उपयोग आप ज़रूर करो, क्योंकि पानी ही जीवन है। पानी आपके जीवन में महत्वपूर्ण स्थान रखता है, लेकिन जितना आपको ज़रूरी हो उतना ही पानी लो और बाद में टोटी बंद कर दो, ऐसा वो कहेगी। लेकिन अब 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 हम आगे जाएंगे। लेकिन ये बात बबलू की समझ में बिल्कुल ना आती। माँ और पापा दोनों ही उसमें सुधार लाना चाहते थे, पर उन्हें कोई उपाय नहीं सूझ रहा था। पर उन्हें कोई भी उपाय नहीं सूझ रहा था। माँ और पापा दोनों ही उसमें सुधार लाना चाहते थे, पर उन्हें कोई उपाय नहीं सूझ रहा था। उस दिन शीला मौसी की बेटी पूजा का जन्मदिन था। उन्होंने सबको खाने पर बुलाया था।
शाम को सब उनके यहाँ पहुँच गए, पर बबलू को वहाँ पसरा सन्नाटा देख बड़ा आश्चर्य हुआ। देखिए, उस दिन अभी क्या हुआ था, शीला मौसी की बेटी पूजा का जन्मदिन था। उन्होंने सबको खाने पर बुलाया था और जन्मदिन था पूजा बेटी का, तो फिर खाना खाने के लिए बुलाया था। शाम को सब उनके यहाँ पहुँच गए, पर बबलू को वहाँ पसरा सन्नाटा देख बड़ा आश्चर्य हुआ। वो अचरज में पड़ गया। मेज पर भोजन लगा हुआ था, मेज पर भोजन लगा हुआ था, खाना तैयार था, भोजन लगा हुआ था मेज पर। गुब्बारे और रंगीन झालर भी सजे हुए थे, पर कमरे में बिजली की रोशनी नहीं थी। गुब्बारे लगे हुए थे, रंगीन आकर्षक झालर भी वहाँ पर सजी हुई थी, पर कमरे में बिजली की रोशनी नहीं थी। कूलर और पंखा भी नहीं चल रहे थे, कूलर और पंखा भी नहीं चल रहे थे। केवल दो एक मोमबत्तियों का धीमा, देखिए, केवल दो एक मोमबत्तियों का धीमा प्रकाश फैला हुआ था। सब गर्मी से परेशान नजर आ रहे थे और सबके सब गर्मी से परेशान नजर आ रहे थे। अब इतने महत्वपूर्ण अवसर पर, इतने आनंद से भरे हुए अवसर पर अगर बिजली न हो, उजाला न हो, तो रौनक आएगी भला? नहीं आएगी। शीला मौसी ने बताया, गर्मी बढ़ जाने से बाहर तमाम जगहों पर बिजली का भार बढ़ गया है, इसलिए कंपनी ने अपने यहाँ भी आज कटौती शुरू कर दी है। गर्मी बढ़ गई है, बाहर सभी जगहों पर, तमाम का अर्थ होता है सभी जगहों पर बिजली का भार बढ़ गया है, इसलिए कंपनी ने अपने यहाँ भी क्या किया है, आज से कटौती शुरू कर दी है बिजली की। आज कॉलोनी के इस ब्लॉक में कटौती हुई है, फिर बारी बारी दूसरे ब्लॉकों में भी कटौती करेंगे। इससे क्या, हम पूजा का जन्मदिन तो हंसी खुशी से मनाएंगे ही। देखिए, वे कह रही हैं कि हमें क्या इससे, कटौती करे तो करे, लेकिन हम तो पूजा बिटिया का जन्मदिन हंसी से मनाएंगे, खुशी से मनाएंगे। फिर पूजा की माँ ने आरती उतारी और मिठाइयाँ बांटी। पूजा की माँ ने पूजा की आरती उतारी और मिठाइयाँ बांटी। हैप्पी बर्थडे के बोल सभी के मुंह से निकल पड़े पूजा के लिए। Happy birthday to you Pooja. धम्मा धमा चौकड़ी के बीच बच्चों ने गुब्बारे फोड़े और फिर धूम मचने लगी। बच्चे खुशी से चहचहा उठे, गुब्बारे फोड़े। आप भी फोड़ते हो कि नहीं? आपकी सहेली का या आपके मित्र का जब जन्मदिन होता है तो वहाँ पर आप जाते हो, गुब्बारे फोड़ते हो और क्या कहते हैं, हैप्पी बर्थडे टू you, ऐसा कहते हो कि नहीं आपके दोस्त का नाम लेकर।
सभी गुब्बारे और टॉफियों पर टूट पड़े, गुब्बारे पर टूट पड़े, टॉफियों पर टूट पड़े। कुछ देर के लिए सब गर्मी की परेशानी भी भूल गए और गर्मी की परेशानी कुछ देर के लिए सभी भूल गए। कुछ देर बाद शीला मौसी बोली, अच्छा बच्चों, अब धमा चौकड़ी बंद करो, सबका खाना लग गया है, आओ जल्दी करो। ऐसा शीला मौसी ने कहा कि बच्चों, अब आपका धूम मचाना बंद कीजिए, अब खाना लग चुका है, आइए और खाना खाइए। सब खाने की मेज पर पहुँच गए। इस बीच बबलू को बहुत ज़ोरों से प्यास लग गई और इस बीच बबलू को प्यास लग गई, मगर शायद पानी न होने से सभी के गिलास आधे ही भरे हुए थे। बबलू, देखिए, पानी न होने की वजह से क्या हुआ, सबके गिलास आधे भरे, गिलास जो थे वो आधे भरे हुए थे। बबलू एक घूंट में ही सारा पानी गटक गया, पर इससे उसकी प्यास नहीं बुझी। वह पूरा पानी पी गया, लेकिन उससे प्यास उसकी बुझी क्या नहीं, फिर भी वह खाने में जुट गया, फिर भी वह खाने में जुट गया। दो चार कौर भीतर जाते ही उसकी प्यास और भड़क उठी। दो चार कौर भीतर जाते ही उसकी प्यास और भड़क उठी। वह प्यास से बचने, सॉरी, वह प्यास से बेचैन हो उठा। उसकी प्यास और भड़क गई और वह प्यास से बेचैन हो गया। गर्मी अलग परेशान कर रही थी, उसको गर्मी परेशान कर रही थी। वह पानी पानी चिल्लाने लगा, लेकिन पानी का जग खाली पड़ा था। देखिए, वो पानी पानी चिल्ला रहा था, लेकिन पानी का जो जग था वो खाली पड़ा था। शीला मौसी मुंह बनाकर बोली, क्या बताओ बेटे, इस ब्लॉक की पानी की टंकी की सफाई हो रही है। कोई बात नहीं बच्चों, अच्छा बुरा तो होता ही रहता है, तुम लोग खाना खाओ, अड़ोस पड़ोस में देखते हैं कहीं ना कहीं से पानी तो मिल ही जाएगा। देखिए, टंकी उस ब्लॉक की सफाई हो रही है उस टंकी की, तो पानी की वहाँ पर दिक्कत है, तो फिर पानी पानी की उपलब्धता वहाँ पर नहीं थी। यहाँ पर लिखा हुआ है सौर ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा। सौर ऊर्जा का अर्थ क्या है बच्चों? सौर ऊर्जा यानी सूरज से मिलने वाली ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा यानी जो कभी नष्ट नहीं होती है ऐसी ऊर्जा। लेकिन इस आश्वासन से बबलू को कोई राहत नहीं मिली। प्यास से उसका गला सूखा जा रहा था, खाने का एक कौर भी गले से नीचे नहीं उतर रहा था। वह प्यास से छटपटाने लगा। आज पहली बार प्यास का अनुभव करने से तो उसे पानी मिलने वाला नहीं था, लेकिन इस आश्वासन से बबलू को कोई राहत नहीं मिली। प्यास से उसका गला सूखा जा रहा था। खाने का एक कौर भी गले से नीचे नहीं उतर रहा था। वह प्यास से छटपटाने लगा। आज पहली बार प्यास का अनुभव करने से तो उसे पानी मिलने वाला नहीं था। देखिए, प्यास उसकी बढ़ती जा रही थी, पानी वहाँ पर नहीं था। जैसे आज पानी को तो बबलू से अपनी बर्बादी का जी भरकर बदला जो लेना था। देखिए, पानी बर्बाद करता था बबलू, अब उसको पानी नहीं मिल रहा था तो ऐसे लग रहा था कि जैसे पानी को बदला लेना है बबलू से कि बबलू ने मुझे बर्बाद किया, अब मैं बबलू को बर्बाद करूँगा, अब मैं बबलू को सताऊँगा। अब तो बबलू क्या तमाम बच्चों का धैर्य जवाब देने लगा था। अब तो बबलू क्या तमाम बच्चों का धैर्य जवाब देने लगा था। तभी एक चमत्कार हो गया। अचानक बिजली आ गई, कूलर पंखे चलने लगे, कमरा बिजली की रोशनी से जगमगा उठा। सभी बच्चे खुशी से चिल्ला उठे। आप भी चिल्लाते हो ना खुशी से? हाँ, उसी तरह से चिल्ला चिल्ला उठे बच्चे। मगर बिजली आने भर से तो प्यास बुझने वाली नहीं थी। बिजली आ गई, लेकिन बिजली से प्यास थोड़ी बुझती है। बिजली से प्यास नहीं बुझती बच्चों, पानी से प्यास बुझती है। अंकल को भी अचानक कुछ याद हो गया, याद हो आया। वे खुशी से बोल उठे, अरे बच्चों, मैं तो भूल ही गया था कि बड़े वाले पानी के कूलर में पानी भरा हुआ है। अगले ही पल वहाँ का दृश्य बदल गया। कमरा ठंडी हवा से भर उठा। बच्चे बड़े सब ठंडे पानी के साथ चटपटे भोजन का स्वाद लेने लगे। बबलू की तो बाँच खिल उठी। चलने से पहले शीला मौसी और माँ एक दूसरे को देख कुछ मुस्कुराए। देखिए, ये पहले से बना बना हुआ नियोजन था उनका कि बबलू को एक बार पता चलना चाहिए कि पानी कितना महत्वपूर्ण है। इस मुस्कुराहट के पीछे छिपा रहस्य बबलू नहीं समझ पाया। घर पहुंचने पर माँ को बबलू किसी सोच में डूबा दिखाई पड़ा। बबलू कुछ नहीं बोला। वो सोच में डूब गया था बबलू। बबलू कुछ नहीं बोला। शीला मौसी के यहाँ जो घटना हुई वह अब भी उसकी आंखों के आगे घूम रही थी। देखो बबलू कैसा पानी के लिए परेशान हो रहा था, उसका गला सूख गया था, उसकी प्यास बढ़ रही थी। तो वह जो उसके साथ घटना घटी तो उसकी नज़रों के सामने, आंखों के सामने घूम रही थी। अपने आंगन की गोरैया की प्यास से खुली चोंच, बाहर सड़क की नाली में जीभ निकाले हाफता हुआ टॉमी, शीला मौसी की प्यास से सूखता उसका गला। देखिए, सभी पानी से, पानी की इनकी ज़रूरत, पानी की इनको ज़रूरत है क्योंकि आंगन की गोरैया, यहाँ पर ये जो देखिए गोरैया दिख रही है, गोरैया यानी ये नहीं, वो गोरैया यानी छोटा सा बछड़ा जो होता है वो गाय का। अपने आंगन की गोरैया की प्यास से खुली चोच, बाहर सड़क की नाली में जीभ निकाले हाफता हुआ टॉमी, शीला मौसी के यहाँ प्यास से सूखता उसका गला, पंखा कूलर ज़रा देर के लिए बंद रहने पर बहता पसीना, बहुत कुछ नहीं, अब वैसा कुछ भी नहीं करेगा। देखिए, माँ कल से मुझे आँगन में किसी बर्तन में पानी भरकर रखना है। माँ हंसकर बोली, तेरे कारण पानी बर्बाद होने से बचे तब न रखे। देखिए, तेरे कारण पानी से बर्बाद होने से बचे तब न रखे। माँ अब पानी की एक बूंद भी बर्बाद नहीं होगी, बबलू आत्मविश्वास से भरकर बोला। माँ अब पानी की एक बूंद भी बर्बाद नहीं होगी। अब क्या होगा, पानी की एक बूंद भी बर्बाद नहीं होगी माँ, बबलू आत्मविश्वास से भरकर बोला। मगर बबलू कभी यह नहीं जान पाया कि शीला मौसी के यहाँ जन्मदिन की पार्टी में जो कुछ हुआ वो एक नाटक मात्र था। देखिए क्या कह रहा है कि माँ अब पानी की एक बूंद भी बर्बाद नहीं होगी। उसको पानी का महत्व समझ चुका है, पानी कितना महत्वपूर्ण है ये उसके ध्यान में आ गया है। देखिए, मगर बबलू कभी यह नहीं जान पाया कि शीला मौसी के यहाँ जन्मदिन की पार्टी में जो कुछ हुआ वह एक नाटक मात्र था। उसे सबके उस सॉरी नाटक था वह एक, उसे सबक सिखाने के लिए उसको एक सबक मिलना चाहिए था। माँ ने चलने से पहले शीला मौसी को फ़ोन पर बबलू की इस आदत के बारे में बता दिया था। शीला मौसी ने भी कुछ करने का भरोसा दिया था। उन्होंने यही नाटक किया जो कि पूरी तरह कामयाब रहा और वो नाटक उनका कामयाब हो गया। शीला मौसी ने, देखिए शीला मौसी ने और माँ ने मिलकर ये नाटक रचा रचाया था और ये पूरा हुआ, उसमें वो कामयाब हुए। अब तो बबलू खुद भी अपने दोस्तों को समझाता है कि पानी और बिजली अनमोल है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। पानी भी महत्वपूर्ण है, बिजली भी महत्वपूर्ण है, इन्हें भविष्य के लिए बचा कर रखो। तो देखिए, इन्हें भविष्य के लिए हमें बचाना है तो हमें ध्यान में रखना है कि जितना पानी हमें लगता है उतना ही हमें लेना है, पीने के लिए, नहाने के लिए, कपड़े धोने के लिए, बर्तन धोने के लिए। तो ये आपको बात समझ में आई होगी। और बिजली को भी बचाना है। अगर आप सो पढ़ते पढ़ते आपको नींद आ रही है तो आपको सोना है, तब सोने से पहले आपको घर का बल्ब बुझाना है, उसके बाद में भी बाद में ही सोना है। और पंखा खुला रहने नहीं देना है। जब आपको ज़रूरत है तभी पंखा चलने देना है और पंखे को काम होने पर बंद करना है। मेरे प्यारे छात्रों, अगर हम सभी मिलकर ऐसा करेंगे तो हम पानी और बिजली को बचा पाएँगे और यहाँ पर सौर ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा कहा गया है तो सौर ऊर्जा का उपयोग भी बहुत ज़्यादा पैमाने पर अब हो रहा है। अगर उसका उपयोग हम ज़्यादा करेंगे तो ज़रूर हमें किसी प्रकार की दिक्कत बिजली या पानी के बारे में नहीं आएगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये जो पाठ है, जो मैंने आपको पढ़ाया है, इसका नाम जन्मदिन है, ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आया होगा, ऐसी मैं अपेक्षा रखता हूँ। और आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे विनती करता हूँ, अनुरोध करता हूँ, नम्र निवेदन करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपको कोई प्रश्न आपके मन में है तो आप कमेंट ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।